Welcome again. आज हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट थ्योरम पढ़ेंगे एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा की। uh, छोटी थ्योरम है बट रिजल्ट्स के एतबार से और अप्लाइड पार्ट के एतबार से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट थ्योरम है ओके और ये कह रहा है कि अगर आपके पास एक ग्रुप है G is abelian it means मतलब A B is equal to B A if and only if A B square is equal to A square B square. इसका मतलब ये है कि ये कह रहा है कि अगर आपके पास एक ग्रुप है वो Abellian है then it holds, and अगर ये होल्ड करेगा then G is Abelian. मतलब हमें दोनों साइड से इस थ्योरम को प्रूव करना है। तो क्या है प्रूफ? बहुत ही छोटा प्रूफ है इसका। Okay, we will take if G is abelian, let G is abelian. तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है therefore A B is equal to B A, but कब? For all A B in G. इसका मतलब यह है कि अगर जी Abellian है then it holds. Now हमें प्रूव ये करना है कि A B square is equal to A square B square. हम लेंगे ये वाला side. Now A B square is equal to, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं A B into A B, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मत पड़ेगा फर्क। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं ए बी ए बी, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, इस बी ए की जगह मैं लिख सकता हूं A B because G is abelian. ये अपना बी है तो ये A into A, A square B square. Hence proved one side of the theorem. Now we will take this. Now conversely, क्या होगा कन्वर्स? लेट हम लेंगे A B square is equal to A square B square. अच्छा, शो क्या करना है हमें? We have to prove that A B is equal to B A. तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं ए बी ए बी, बिल्कुल जैसे हमने यहां पर लिखा A B into A B. तो क्या इसका मतलब हो गया A into A B into B. हमें शो करना है A B is equal to B A, मतलब हमें यहां से लाना है ए बी या बी ए। अगर हमने यहां से लाया ए बी, वहां से हमें मिलना चाहिए बी ए। अगर हमने यहां से लाया बी ए, वहां से मिलना चाहिए ए बी। तो हम क्या करेंगे, हम इसको जो अब देखिए यहाँ पर, अगर यहाँ पर ए बी है, ए बी, हम जो इसका जो राइट साइड है वहाँ से हम अप्लाई करेंगे बी इनवर्स, ताकि यहाँ से भी बी कैंसिल होगा, वहाँ से भी बी कैंसिल आउट होगा। तो हम अप्लाई करेंगे B inverse both sides, A A B B B inverse. क्यों करेंगे B inverse apply on both sides? ताकि यहाँ से एक बी कैंसिल हो जाए। फिर हम अप्लाई करेंगे ए इनवर्स ताकि एक ए कैंसिल हो जाए और हमें मिल जाए सिर्फ A B and B A. तो यहाँ से मिला हमें A B A, B B inverse हो गया आइडेंटिटी, उसको यहाँ पर लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ से मिला ए ए बी। अब देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है। नाउ अब हम अप्लाई करेंगे A inverse but on left side, not on right side. क्यों? अगर हमने राइट साइड से अप्लाई किया ए इनवर्स, हमें मिल जाएगा वहाँ से बी ए इनवर्स, वो तो किसी काम का है ही नहीं हमें, हमें चाहिए ए बी और बी ए। इसलिए हमने अब देखिए तो हम क्या करेंगे नाउ, अब देखिए आप, we will apply A inverse on both sides but on left side. So यहाँ से मिला A inverse A B A, यहाँ से मिलेगा A inverse A A B. It implies ये हो गया आइडेंटिटी बी ए, ये हो गया identity is equal to A B, hence A B is equal to B A. तो आप लास्ट में लिख सकते हैं हेंस जी इज Abellian. तो ये थी थ्योरम और इसका प्रूफ। इसका मतलब ये है कि अगर आपको कोई भी ग्रुप होगा, अगर उसमें ये वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है, अगर उसमें ये वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है, तो आप हमेशा कह देना कि जी इज Abellian. या अगर वो जी Abellian होगा, ये हमेशा होल्ड करेगा, otherwise it is not true. ये हमेशा ट्रू नहीं है। A B square is not equal to A square B square if G is not Abelian. Okay, ये तभी ये रिजल्ट, अ, ठीक है अगर जी Abellian होगा। तो आज के लिए इतनी ही थ्योरम बड़ी थी। तो मिलते हैं एक और इंपॉर्टेंट थ्योरम के साथ, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम Abellian ग्रुप के हवाले से, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Uh, if every element of a group is self inverse then G is Abelian, but the converse is not true of that theorem. Okay, so उसको हम इसके बाद पढ़ेंगे। तो मिलते हैं कल, तब तक अल्लाह हाफिज।